पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास दस सर्कुलर रोड के बाहर रविवार को उस वक्त हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला जब लालू प्रसाद यादव की बड़ी बहू और तेज प्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या राय ने अपने ऊपर हुए यातना की दास्तां बयां की। लालू परिवार की बहू ऐश्वर्या ने पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पर सामान छीनने और मारपीट का आरोप लगाया। बीते कुछ महीने में ये दूसरी बार है जब ऐश्वर्या ने अपने ससुराल वालों पर दुर्व्यवहार का आरोप लगाया है। ऐश्वर्या ने कहा कि राबड़ी देवी ने मेरे बाल खींचे और मुझे पीटा, उसके बाद मुझे 10 सर्कुलर रोड स्थित आवास पे तैनात बॉडीगार्ड के जरिए घर से जबरन निकाला। बता दें कि तेज प्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या राय द्वारा पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पर सामान छीनने और मारपीट का आरोप लगाने के बाद मामला पुलिस तक पहुंच गया है। पुलिस ने राबड़ी देवी के आवास पर पहुंचकर मामले की जांच की है। बता दें आपको कि ऐश्वर्या के साथ की गई मारपीट के मामले में रविवार की देर रात पूर्व सीएम राबड़ी देवी, तेज प्रताप व मीसा भारती के खिलाफ महिला थाने में घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत नामजद एफआईआर दर्ज कर ली गई। इसकी पुष्टि महिला थाना प्रभारी आरती जायसवाल ने की है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव के बड़े पुत्र तेज प्रताप यादव और उनकी पत्नी ऐश्वर्या राय के बीच कोर्ट में तलाक का मामला लंबे समय से चल रहा है। थाना प्रभारी आरती जायसवाल ने बताया कि ऐश्वर्या का गर्दनी बाग में मेडिकल कराया गया। जांच में ऐश्वर्या के हाथ में चोट लगने तथा बाल खींचने की बात सामने आई है। मामले की जांच कर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। साथ ही इस पूरे मामले से वरीय अधिकारियों को अवगत करा दिया गया है। इससे पहले राबड़ी देवी के सरकारी बंगले से रविवार की शाम रोते हुए बाहर निकली ऐश्वर्या ने मीडिया कर्मियों को बताया कि उनके पिता चंद्रिका राय को लेकर पटना विश्वविद्यालय में एक गलत पोस्टर लगाया गया। बता दें आपको कि उन्होंने इस संबंध में बता दें आपको कि उन्होंने इस संबंध में सास राबड़ी देवी से जानना चाहा कि उनके व्यक्तिगत विवाद में पिता चंद्रिका राय को क्यों घसीटा गया। इसी बात पर सास ने उनका बाल नोचा और जमकर पिटाई की। एक महिला पुलिसकर्मी पर भी मारपीट का आरोप लगाया। इस पूरे घटनाक्रम के बाद राबड़ी देवी के आवास 10 सर्कुलर रोड पर बाहर से ताला बंद हो गया है। ऐश्वर्या ने कहा कि राबड़ी देवी के इशारे पर साक्ष्य मिटाने के लिए उसका मोबाइल भी एक सुरक्षाकर्मी ने छीन लिया, साथ ही उसे घर से बाहर निकाल दिया। तलाक के मुकदमे को लेकर सभी प्रमाण उसी मोबाइल में थे। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को भी पूरे मामले की जानकारी है। कहा, 17 दिसंबर को तलाक मामले का फैसला आ सकता है। राबड़ी देवी चाहती हैं कि उससे के पहले वो घर छोड़ दें। ऐश्वर्या को घर से धक्के देकर बाहर निकाले जाने की जानकारी मिलते ही उनके पिता चंद्रिका राय, पत्नी पूनम राय के साथ राबड़ी देवी के सरकारी आवास पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि जिस तरह से लालू परिवार ने उनकी पुत्री को प्रताड़ित किया है, उसका वो अब करारा जवाब देंगे। हम राजनीतिक लड़ाई तो लड़ेंगे ही, राबड़ी देवी को एक्सपोज भी करेंगे।
जो घर की महिला को सुरक्षा नहीं दे सकती हैं, वो बाहर की महिलाओं को क्या सुरक्षा देंगे। ऐश्वर्या की मां पूर्णिमा राय ने आरोप लगाया कि ऐश्वर्या को घर में खाना नहीं दिया जाता था, वो अपने घर से खाना उसे भेजती थी। चंद्रिका राय ने अपने दामाद तेज प्रताप को एक पागल लड़का बताया। SPN9 news room की रिपोर्ट।